Hello friends, मैं हूं आपकी दोस्त नेहा और लेकर आई हूं आपके लिए फिर से एक न्यू वीडियो। और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं sociology notes मानव की अवधारणा यानी कि concept of man के बारे में हम बात करेंगे। इसकी फर्स्ट वीडियो मैंने पहले अपलोड कर दी है अपने चैनल पर, उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां से जाके आप उसको चेक कर सकते हैं। तो जो ये मैं टॉपिक करा रही हूँ, ये टॉपिक मानव की अवधारणा काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो आप इसको ज़रूर ढंग से देखिएगा और वीडियो शुरू से लेकर लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको सारी चीज़ें क्लियर होंगी। और अगर फ्रेंड आपको वीडियो पसंद आती है तो उसको आगे ज़रूर फॉरवर्ड करा करिए ताकि और लोगों तक ये वीडियो पहुंच पाए और लोगों की हेल्प हो पाए। जो लोग भी टॉपिक चाहते हैं, जो लोग भी पढ़ना चाहते हैं, उन तक ये वीडियो पहुंच पाए। तो वीडियो को देखें, पसंद करें, अगर समझ में आती है तो लाइक ज़रूर करके जाएं और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। इससे और नई वीडियो के लिए चैनल को नोटिफिकेशन बटन ज़रूर दबाइएगा, बेल आइकन ज़रूर दबाइएगा, तभी आपको नोटिफिकेशन मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की वीडियो। तो हमारी आज की वीडियो है मानव की अवधारणा एवं समाजशास्त्री सिद्धांत व उपागम। तो फ्रेंड, इससे रिलेटेड मैंने पहले भी वीडियो अपलोड करी थी जिसमें हमने पढ़ा था मानव की अवधारणा यानी कि the concept of man के बारे में पढ़ा था। आज हम पढ़ रहे हैं उसी चैप्टर में मानव की अवधारणा एवं समाजशास्त्री सिद्धांत व उपागम। तो जो लोग भी अभी मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं, वीडियो फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, मैं उन लोगों को बता दूं कि मैं जो भी वीडियो बनाती हूं उसके जो नोट्स होते हैं वो मेरे खुद के हैंड राइटिंग नोट्स होते हैं। मैं सिर्फ वही अपने नोट्स में इंक्लूड करती हूँ जो इम्पोर्टेंट होता है, जो आप लोगों को समझ में आ जाए। ईजी लैंग्वेज रखने की कोशिश करती हूँ और अपनी सही लैंग्वेज में, ईजी लैंग्वेज में आपको समझाने की कोशिश करती हूँ। तो फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी मेहनत अगर समझ में आती है, पसंद आती है, तो उसके लिए लाइक ज़रूर करा करिए। आपका हर एक लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मोटिवे-, मोटिवेशन देता है, मुझे आगे और अच्छा काम करने के लिए मोटिवेट करता है। तो अपना लाइक, अपना सपोर्ट ज़रूर दीजिएगा, आपका लाइक ही मेरे लिए बहुत बड़ा सपोर्ट होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो उसको लाइक ज़रूर करा करें, इसको आगे ज़रूर फॉरवर्ड करा करें। तो देखिए, हमारी आज की वीडियो है कि समाजशास्त्रीय सिद्धांतों एवं उपागमों में मानव की अवधारणा के बारे में दो दृष्टिकोण पाए जाते हैं। पहला दृष्टिकोण मानव और समाज के संबंधों एवं समाज में मानव के स्थान से संबंधित होता है और दूसरा दृष्टिकोण में समाजशास्त्री पहले मानव के प्रारूप को निर्मित करते हैं और उसके द्वारा सामाजिक वास्तविकता के समझने का प्रयास करते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको इसकी pdf चाहिए इस नोट्स की तो आप मुझे मेल कर सकते हैं, और नहीं तो आप वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, नहीं तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, जैसे भी आपको ठीक लगे। बट pdf पेड होती है, जिसके लिए आपको पंद्रह रुपये पे करने होते हैं।
तो समझने का प्रयास करते हैं, किंतु दोनों ही उपागों में विचार और अन्वेषण का केंद्रीय बिंदु समाज ही है। हम यहाँ समाजशास्त्रीय सिद्धांतों एवं उपागों में विवेचित मानव की अवधारणा को जानने का प्रयास करेंगे। तो फ्रेंड्स, हमारा आगे हम जब बढ़ते हैं तो हमें मिलता है कि प्रत्यक्षवादी समाजशास्त्रीय सिद्धांत में मानव की अवधारणा, यानी कि प्रत्यक्षवादी, यानी कि पॉजिटिव, जो पॉजिटिव होता है हमारा, उसमें सोशियोलॉजिकल थ्योरी को हम पढ़ेंगे। कॉम्ट एवं स्पेंसर, जिनका नाम समाजशास्त्र के उद्गम से जुड़ा है, यानी उद्गम माने विकास से जुड़ा है, प्रत्यक्षवाद के प्रमुख का बोलबाला था। स्पेंसर ने अपना प्रारूप जीवन विज्ञान, जीव विज्ञान से तथा काम्ट ने भौतिक शास्त्र से ग्रहण किया था। स्पेंसर ने व्यक्ति को समाज का अंग माना। स्पेंसर ने व्यक्ति को समाज का अंग माना है। उसने कहा है कि जिस प्रकार से एक भवन का निर्माण ईंट, पत्थर, चूना, लकड़ी आदि इकाइयों से मिलकर होता है, उसी प्रकार से समाज का निर्माण भी विभिन्न इकाइयों के योग से होता है, जिसमें बहुत सारी इकाइयां मिलकर समाज का निर्माण करती हैं। तो फ्रेंड्स, इस मानव की अवधारणा में जो भी मानव से रिलेटेड चीज़ें जिन भी विचारकों ने अपनी विचार रखे हैं, उन सब के बारे में इंक्लूड किया गया है इस चैप्टर में। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, तो जरूर देखिएगा। इससे रिलेटेड, इस चैप्टर से रिलेटेड दो तीन वीडियोस होंगी, तो अभी हमारी सेकंड वीडियो चल रही है, तो ध्यान से जरूर देखें। फिर हमारा बढ़ता है नेक्स्ट पॉइंट। हम्म स्पेंसर ने समाज को दो भागों में बांटा, सैनिक समाज तथा औद्योगिक समाज। सैनिक समाज व्यवस्था में व्यक्ति की अपेक्षा राज्य को महत्वपूर्ण एवं सर्वोपरि माना जाता है और राज्य को सहयोग देना व्यक्ति का अनिवार्य कर्तव्य होता है। नेक्स्ट है हमारा औद्योगिक समाज व्यवस्था में निरंकुश शासन का निरंकुश शासन का स्थान प्रजातंत्र ले लेता है। इसमें व्यक्ति का महत्व बढ़ जाता है, उसे विचार एवं भाषण की स्वतंत्रता होती है और राज्य का हस्तक्षेप घट जाता है। ठीक है, हस्तक्षेप माने कि किसी के बीच में ना बोलना। अगस्त कॉम्ट के समाजशास्त्र में अगस्त कॉम्ट के समाजशास्त्र में मानव की अवधारणा के बारे में एक भिन्न प्रकार का परिप्रेक्ष्य पाया जाता है। काम्ट ने व्यक्ति को नहीं वरन समाज में परिवार को इकाई माना है। काम्ट ने आ, समाज में परिवार को इकाई माना है, वो भावात्मक संबंधों पर आधारित होता है। काम्ट की मानव की अवधारणा, अब पहले हम स्पेंसर के बारे में पढ़ रहे थे, अब हम काम्ट के बारे में पढ़ रहे हैं कि काम्ट की मानव की अवधारणा उसके मस्तिष्क व्यवस्था के सिद्धांत अर्थात बौद्धिक विकास से जुड़ी है। उसने मस्तिष्क व्यवस्था के तीन प्रमुख अंग माने हैं। किसने? कॉम्ट ने। भावनाएं, क्रिया एवं बुद्धि, यानी कि फीलिंग्स, एक्शन एंड इंटेलेक्ट।
इंटेलिजेंस, भावनाएं नैतिकता का आधार हैं। कांट ने धर्म के उद्विकास को भी तीन चरण माने हैं, जीवित, सत्तावाद और बहुदेववाद एवं एकेत, एकेतवाद, यानी कि एक ईश्वर है। कांट ने सामाजिक पुनर्निर्माण की योजना भी प्रस्तुत की है। स्पेंस कांट ने सामाजिक पुनर्निर्माण की योजना भी प्रस्तुत की है। स्पेंसर एवं कांट के बाद एक अन्य प्रत्यक्षवादी समाजशास्त्री पैरेटो हुए। अब हम पैरेटो के बारे में पढ़ रहे हैं कि उन्होंने मानव की अवधारणा के बारे में क्या कहा। मानव के बारे में पैरेटो के विचार उसकी सामाजिक क्रिया की अवधारणा एवं भावनाओं यानी कि सेंटिमेंट्स की संरचना के बारे में व्यक्त विचार में देखे जा सकते हैं। पैरेटो की विशिष्ट चालकों या अवशेषों की अवधारणा भी महत्वपूर्ण है। पैरेटो मानव व्यवहार को समझने में अवशेषों को बहुत उपयोगी मानते हैं। ये मानवीय व्यवहारों को नियंत्रित करते हैं, उन्हें प्रेरित करते हैं, उन्हें निर्धारित एवं संचालित करते हैं। पैरेटो की भ्रांत तर्क की अवधारणा यानी कि ड्राइवेजेशन की अवधारणा भी महत्वपूर्ण है। पैरेटो कहता है कि व्यक्ति अपने द्वारा किए गए कार्य को उचित मानता है, जबकि समाज उसे अनुचित ठहराता है। जैसे कि कोई भी व्यक्ति है, अगर वो कोई काम करता है तो उसे लगता है मैंने सही किया है, भले ही वो समाज के लिए गलत हो, है ना, लेकिन आप हैं, हम हैं, कोई भी हम काम करते हैं तो हमें लगता है हमने अपनी तरफ से वो सही किया है। तो अपने कार्य का औचित्य सिद्ध करने के लिए वह कई प्रकार की दलीलें व युक्तियां देता है और यह सिद्ध करने की कोशिश करता है कि वह जो कुछ भी कर रहा है वह अतार्किक नहीं वरन तार्किक है, मतलब ठीक है वो। इसे ही पैरेटो भ्रांत तर्क कहता है। भ्रांत तर्क यानी कि हमारे माइंड में कोई ऐसी चीज चल रही है कि हम, आ, हम अपने ही चीज से कंफ्यूज हैं, हम अपने ही तरफ से भ्रांति में हैं, मतलब हम आ, कि हमने जो काम किया है वो ठीक है, भले दूसरे को ठीक लग रहे नहीं लग रहे। ये सामान्य मत के विरुद्ध होते हैं तथा अतार्किक होते हैं तथा हमें त्रुटिपूर्ण निष्कर्षों की ओर ले जाते हैं। पैरेटो के समाजशास्त्र में मानव की अवधारणा का संबंध उसकी अभिजात वर्ग की अवधारणा से भी है। पैरेटो ने जनसंख्या को दो भागों में बांटा है, अभिजात वर्ग और सामान्य जन। अभिजात वर्ग को भी वह दो वर्गों में बांटता है, शासक और गैर शासक, अभिजात एवं गैर शासक अभिजात। पैरेटो कहता है कि इतिहास शासक वर्ग का कब्रगाह है। पैरेटो कहता है, इंपॉर्टेंट लाइन है, लाइन है, पैरेटो कहता है कि इतिहास शासक वर्ग कब्रगाह है, ठीक है, का कब्रगाह है। तो फ्रेंड्स, जो भी मैं चीज़ें हाईलाइट कर रही हूँ वो इंपॉर्टेंट है, तो उसको ज़रूर नोट डाउन करिएगा। और दूसरी बात ये है कि इस चैप्टर में आपको बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिलेंगी जिनके बारे में मैं पहले भी इंडिविजुअल वीडियो बना चुकी हूँ। अभिजात वर्ग के बारे में मैं पहले भी वीडियो बना चुकी हूँ।
दुर्खिम, प्रत्यक्षवादी समाजशास्त्रियों में हम दुर्खिम के बारे में पढ़ रहे हैं। प्रत्यक्षवादी समाजशास्त्रियों में अपना विशिष्ट स्थान रखते हैं। दुर्खिम ने मानव को सामाजिक प्रक्रियाओं की उपज माना है। मानव के बारे में दुर्खिम के विचार उनकी संरचनाओं, सामाजिक श्रम विभाजन, आत्महत्या तथा धार्मिक जीवन के प्रारंभिक स्वरूपों में देखा जा सकता है। आत्महत्या के बारे में अभी मैंने रिसेंटली वीडियो अपलोड करी थी, तो वो भी आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। फिर आता है दुर्खिम अपनी कृति समाज में श्रम विभाजन में मानव की अवधारणा के विकास को समाज के विकास के साथ जोड़ता है। अलगाव के बारे में भी मैंने वीडियो पहले अपने चैनल पर अपलोड कर रखी है, वो भी आप देख सकते हैं। श्रम विभाजन के बारे में भी कर रखी है। मानव की अवधारणा के विकास को समाज के विकास के साथ जोड़ता है, वह समाज के विकास को यांत्रिक एकता वाले समाज से सावयवी एकता वाले समाज की ओर मोड़ता है। इस पर भी मैंने वीडियो पहले अपलोड कर रखी है, यांत्रिक एकता और सावयवी एकता। दुर्खिम की ही पहला व्यक्ति था जिसने समाजशास्त्र में अलगाव यानी कि एलिनेशन की अवधारणा का प्रतिपादन किया। फ्रेंड्स, अलगाव के मेरे चैनल पर इंडिविजुअल वीडियो है जो आप अच्छे से उसको समझ सकते हैं। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, आप जाकर उसको देख सकते हैं। बहुत ही अच्छी तरह से उस वीडियो में मैंने डिस्क्राइब किया है अलगाव को। दुर्खिम ने अपनी रचना आत्महत्या में मानव की अवधारणा को नए रूप में प्रस्तुत किया। दुर्खिम ने इन विचारों को अस्वीकार किया है और कहा है कि स्वयं समाज ही आत्महत्या के लिए उत्तरदायी है। उसने आत्महत्या के प्रमुख तीन प्रकारों को उल्लेख किया है, अहमवादी, परार्थवादी, नियमहीनता के कारण जनित आत्महत्या। उसने तीन प्रकार की आत्महत्या बताई, अहमवादी, परार्थवादी और नियमहीनता। जब व्यक्ति अपने को समाज से कटा हुआ अनुभव करता है, मतलब अपने आप को समाज से अलग अनुभव करता है और आत्महत्या करता है, तो वह अहमवादी आत्महत्या कहलाती है। परार्थवादी आत्महत्या में व्यक्ति अपने को समाज से अत्यधिक जोड़ लेता है, मतलब अपने आप को ज़्यादा इंक्लूड कर लेता है समाज की चीज़ों में, और जब उसके साथ कुछ गलत होता है तो वो समाज को सोचता है कि उसने मेरे साथ बुरा किया है। उसका व्यक्तिगत समाज में घुल मिल जाता है और वह समाज की भलाई के लिए आत्महत्या करता है। जब समाज में असंतुलनकारी व्यवस्था पैदा हो जाए, सामान्य जीवन जो चल रहा है उसमें एकाएक परिवर्तन आ जाए, मतलब आप जैसा जीवन जी रहे हो और एकदम से उसमें कोई परिवर्तन आ जाए, आप बहुत अमीर से जीवन जी रहे हो और एकदम से आपके जीवन में गरीबी आ जाए, तो एक असंतुलन, आपका बैलेंस बिगड़ जाता है और उसके कारण व्यक्ति द्वारा की गई आत्महत्या नियमहीनता का कारण जनित आत्महत्या कहलाती है। मानव की अवधारणा संबंधी दुर्खिम के विचारों की अन, अंतिम अभिव्यक्ति हमें उसकी कृति धार्मिक जीवन के प्रारंभिक स्वरूप में देखने को मिलती है। ठीक है, मानव की अवधारणा के बारे में दुर्खिम के ये विचार ही आधुनिकतम समाजशास्त्रीय विचारधाराओं जैसे सांकेतिक सांकेतिक यानी कि सिंबॉलिक के बारे में भी मैंने अपने चैनल पर पहले वीडियो अपलोड कर रखी है। अंतक्रियावाद प्रघटना शास्त्र के बारे में भी कर रखी है, एथनोमेडोलॉजी उसके बारे में भी कर रखी है, मार्क्स का द्वंद्ववाद उसके बारे में भी, और नम मार्क्सवाद की नींव है। सांकेतिक अंतर्क्रियावाद, प्रघटना शास्त्र, एथनोमेथोडोलॉजी और मार्क्सवाद, द्वंद्ववाद एवं नव मार्क्सवाद की नींव है। फ्रेंड्स, सबके बारे में मैंने एक इंडिविजुअल वीडियो भी अपने चैनल पर अपलोड कर रखी है, चाहे तो आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड, जो लोग भी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल पर नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आने वाली नई वीडियोस के लिए। मेरी आने वाली नई वीडियोस होगी प्रत्याहारवादी समाजशास्त्र में मानव की अवधारणा, concept of man in functional sociology. तो इसके बारे में हम पढ़ेंगे। इसमें भी बहुत अच्छी चीज़ें बताई गई हैं मानव की अवधारणा के और विचार को कैसे विचार रखे हैं। तो चैनल पर बने रहिएगा। Thank you so much.